Hello student, welcome to my YouTube channel learn and teach. Student, आज के वीडियो में हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कशन करने वाले हैं, जो सब्जेक्ट है Industrial fluid power, जो यहाँ पे डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग सिक्स सेमेस्टर का है, ठीक है। इसमें कम से कम यहाँ पे छः चैप्टर है और छः चैप्टर का इसमें मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताया है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन कर लेते हैं तो कम से कम यहाँ पे आपको साठ नंबर से लेके कम से कम इसमें अस्सी नंबर हंड्रेड परसेंट आपको आ जाएगा, ठीक है। शर्त यही कि आपको जितनी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ आपको करनी है और साथ में आपको अगर समय है आपके पास तो एक्स्ट्रा भी कुछ कर सकते हैं, ठीक है, तभी जाके आप इसमें अच्छे नंबर से पास हो पाइएगा, ठीक है। चलिए स्टूडेंट, वीडियो को शुरू करते हैं। स्टार्टिंग से आपको समझाते हैं कि कौन कौन क्वेश्चन को कैसे करना है। और चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए अपने दोस्तों के ग्रुप में जरूर वीडियो को शेयर कीजिए। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन की एक ग्रुप आ जाती है, देख सकते हैं इसमें मैंने बहुत सारे क्वेश्चन दी हुई है, ठीक है। जितनी मैंने क्वेश्चन आपको बताई है सभी के ऊपर बेसिक आपको कॉन्सेप्ट रहना जरूरी है, तभी या ये सब्जेक्ट में आप पास हो पाइएगा, नहीं तो हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ फेल हो जाइएगा, ठीक है। जितनी भी मैंने क्वेश्चन बताई है आपको थोड़ी थोड़ी सभी के बारे में समझना जरूरी है, चाहे न्यूमेटिक सिस्टम के बारे में, चाहे न्यूमेटिक सर्किट के बारे में, ठीक है। आपको ये पहले समझना होगा कि आखिर न्यूमेटिक सिस्टम होता क्या है, ठीक है। ये समझ जाइएगा तभी जाके आप इसमें अगर कुछ भी अगर टॉपिक लिख रहे हैं उसका डायग्राम भी आप बना दीजिएगा तो आपको कम से कम चार नंबर मिल ही जाएंगे, ठीक है। चाहे इसके देख सकते हैं डिफाइन हाइड्रोलिक सर्किट, तो हाइड्रोलिक सर्किट इससे जो भी है आपको इसमें बढ़िया तरीके से समझ लेना है कि कैसे आपको इसके बारे में बढ़िया तरीके से कि आखिर में वो कैसे लिखना है, इसका डायग्राम को कैसे बनाना है, ठीक है। इसका जो भी आपके पास जो भी सैम्पल पेपर है या फिर जो भी किताबें हैं इसे थोड़ी थोड़ी जरूर समझ लीजिए, ठीक है। सभी क्वेश्चन एक दूसरे से रिलेटेड है, अगर आप एक क्वेश्चन समझ लेते हैं तो बढ़िया तरीके से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। इसमें से कम से कम दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछती ही पूछती है। देख सकते हैं ये जो क्वेश्चन नजर आ रही है एक्सप्लेन यहाँ पे swept plate axial piston pump, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछती है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन पे आपको बेसिक तरह पे ध्यान देनी है। यहाँ डिफाइन कभी कभी पूछ देती है एयर मोटर, यहाँ पे पाइप फिटिंग का बढ़िया तरीके से न्यूमेटिक सिस्टम में कभी कभी एक तो एक्सप्लेन करने दे देती है, ठीक है। तो ये जितनी मैंने क्वेश्चन बताई है सभी पे पर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट रहना जरूरी है, तभी आप लिख पाइएगा, ठीक है। क्वेश्चन टू की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन टू में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछती है, तो तीनों क्वेश्चन को आपको बेसिक तरह पर आपको कर लेनी है, ठीक है। तीनों क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से समझ लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको बताए हैं ये क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सभी यहाँ पे आपको छोटी छोटी डायग्राम बनानी है और उसमें कम से कम आपको दो सौ वर्ड में लिखने होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन फोर की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन फोर में से कम से कम आपको पांच क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछेंगे ही पूछेंगे, ठीक है। ये एक तरह का डिफिनेशन आपको पूछ सकते हैं। सभी क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, थोड़ी थोड़ी आपको दो दो लाइन आपको समझनी होगी कि आखिर में लुब्रिसिटी क्या है, ऑयल फिल्टर क्या है, ठीक है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सोलह को क्वेश्चन बताए हैं, अब बहुत ईजी है, दो दो लाइन के इसके आंसर आती है। पांच क्वेश्चन इसमें पूछेगी ही पूछेगी है, आपको साथ में डायग्राम भी इसमें जरूर ड्रॉ करनी है। एक क्वेश्चन जो पूछेगी तो कम से कम आपको चार नंबर के जरूर पूछेगी, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर पाँच की अगर बात करते हैं तो इसमें तीन क्वेश्चन बताए हैं, तीनों में से कोई एक क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इसके ऊपर भी थोड़ा बेसिक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है और साथ में आपको हाइड्रोलिक मोटर वाली जो तीसरी क्वेश्चन है उस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान दे देना है, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और साथ में आपको यहाँ पे स्क्रू पंप पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान देनी है। सेकंड वाली क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्क्रू पंप हर बार पूछती है और साथ में इसकी डायग्राम भी बहुत बढ़िया तरीके से आपको बनानी पड़ेगी। मैंने इसके ऊपर वीडियो बना चुके हैं, एक बार वीडियो देखिएगा तो आप अपने लैंग्वेज में लिख पाइएगा, ठीक है। मेरे चैनल को आप विजिट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर बात करते हैं तो देख सकते हैं ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहली जो क्वेश्चन है आपको यहाँ पे न्यूमेटिक या सिस्टम की एक तरह का लेआउट या आपको डायग्राम यहाँ पे दिखानी पड़ेगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ में आपको मेरिट और लिमिटेशन भी पूछती है, ठीक है। इस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान दे देनी है, ठीक है। बाकी एयर कंप्रेसर के बारे में इसका डिफिनीशन समझ लीजिएगा और एयर मोटर के बारे में, ठीक है। बाकी इतनी भी इंपॉर्टेंट नहीं है, तीसरी क्वेश्चन नहीं भी करते हैं तो चलता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर बात करते हैं तो सेवन में कोई एक क्वेश्चन पूछती ही है, तो थोड़ी थोड़ी सभी के ऊपर थोड़ी सी बेसिक कॉन्सेप्ट वो क्लियर रखनी है, ठीक है। और इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फर्स्ट वाली क्वेश्चन, ठीक है। मेरिट और यहाँ पे लिमिटेशन हाइड्रोलिक सिस्टम का पूछती है, इसको किसी भी कीमत में याद कर लेना है। और डिफिनीशन की अगर बात करते हैं तो यहाँ विस्कोसिटी, लुब्रिसिटी एंड यहाँ पे हाइड्रोलिक ऑयल पे ये इस पर भी आपको डिफिनेशन पूछा जा सकता है। बाकी नीचे वाला नहीं भी करते तो चलता है, अगर समय है तो कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर एट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
हैं, ठीक है।
यहाँ पे आपको कंपेरिजन पूछ सकते हैं आपको हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक सिस्टम का, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर आपको ध्यान देनी है। और कभी-कभी आपको ये तीसरी जो क्वेश्चन है speed control circuit of double acting cylinder, ये कभी-कभी पूछ देती है, ठीक है। तो आपके पास समय है तो इसको कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर नाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन। तो इस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं चौथी नंबर वाला है कि write construction and working of double acting reciprocating compressor और भी नेट स्केच, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर कर लीजिएगा। बाकी क्वेश्चन नहीं भी करेंगे तो चलेगा, लेकिन थोड़ी थोड़ी समय है आपके पास तो कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ये सब्जेक्ट का आपको पीडीएफ का नोट चाहिए या फिर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरे Telegram channel में आप ज्वाइंट हो सकते हैं। Telegram channel का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, वहाँ जाकर जरूर जाकर आप ज्वाइंट हो सकते हैं, ठीक है, सिंपली, ठीक है। आपको बढ़िया तरीके से इसका नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। आगे पीछे आप यहाँ स्लाइड कीजिएगा स्क्रॉल तो आपको हंड्रेड परसेंट इसका नोट्स भी मिल जाएंगे, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और हो सकता है दोस्तों से जरूर वीडियो को शेयर कीजिए।